हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। ठीक है, तो हमारे इस सीरीज का आज एपिसोड 8 है, या आप बोल सकते हो कि क्लास 8। तो आपने अगर अभी तक एक भी क्लास नहीं देखा है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इस वीडियो के एंड होने के बाद डिस्क्रिप्शन लिंक में जाना, वहां पे Playlist क्या है, ऐड है। ठीक है, तो वहां से जाके आप सारी वीडियो को एक बार चेक कर लेना, क्योंकि हम लोगों ने 165 इडियम ऑलरेडी डिस्कस कर रखा, वो भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से यूजिंग पिक्चर टेक्निक्स एंड बहुत सारी चीजें हैं। और हर बार मैं क्लास को थोड़ा सा इंटरेक्टिव बनाता हूँ, तो आज का क्लास थोड़ा और भी इंटरेक्टिव होने वाला है प्रीवियस क्लासेस से। ठीक है, तो इस सीरीज में आपको 99% इडियम कवर हो जाएंगे और वो भी क्लास में ही याद हो। ठीक है, आपको ज्यादा एफर्ट करने का जरूरत नहीं है। तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर आप इडियम कहाँ से लाते हो, तो ये Blackbook का ही इडियम है। ठीक है, 2022 का जो एडिशन है उसी का है। आप देखोगे तो आपको वन टू वन इडियम वहीं से मिल जाएंगे। ठीक है, आज का जो इडियम है वो पेज नंबर 119 पे है। ठीक है, अगर आप पेज नंबर 119 खोलते हो अपने Blackbook का तो आपको सारे idioms मिल जाएंगे। ठीक है, तो बिना देरी के शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि नेक्स्ट इडियम कौन सा है। ठीक, तो आपको हिंट दिया गया है, आप गेस कर सकते हो कि नेक्स्ट इडियम कौन सा हो सकता है। ये एक स्नेल है, ठीक है, ये चल रहा है, बहुत धीरे धीरे चल रहा है, तो आपके दिमाग में स्ट्राइक कर गया हो कि इडियम क्या है। तो इडियम है एट स्नेल स्पेस। मतलब क्या होता है, डू समथिंग वेरी स्लोली, धीरे धीरे, बहुत धीरे धीरे। जब कोई भी कार्य बहुत धीरे धीरे बोलते करते हैं ना, उसे बोलते हैं एट स्नेल स्पेस। ठीक है, आइए सेंटेंस जान लें कि कैसे सेंटेंस में यूज होगा। The train was moving now at a snail's pace. ठीक है, ट्रेन कैसा चल रहा है, एकदम धीरे धीरे चल रहा है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास एक हिंट पिक्चर है, आप गेस करो कि क्या हो सकता है इडियम। तो क्या है, ये पैसा है और किसी के लिए दे रहा है। जैसे कि आप अभी किसके पैसे पे स्टडी करते हो, तो गार्जियन के, ठीक है, किसी और के पैसे पे, एट समबडी एक्सपेंसेस। ठीक है, तो नेक्स्ट इडियम भी वही है, एट समबडी एक्सपेंसेस। मतलब क्या होता है, पेड बाय, ठीक है, समवन, किसी और के द्वारा जब आपके पैसे भुगतान किए जाते हैं तो उसी को बोलते हैं एट समबडीज एक्सपेंस, किसी और के लिए भुगतान करना। ठीक है, अगर कोई और आपके लिए भुगतान करेगा तो आप तो प्लेन भी खरीद लोगे, कहोगे अरे यार जब भुगतान कर रहे हो तो प्लेन भी दिला दो। ठीक है, तो ऐसा चीजों को याद करना, पिक्चर देखोगे तो चीजें आपको क्लियर होती चली जाएगी कि कह क्या रहा है। ठीक है, इसलिए मैं पहले पिक्चर देता हूं ताकि आपको हिंट लगेगा, दिमाग स्ट्राइक करेगा और अपने आप आपको चीजें क्लियर होती चली जाएगी पिक्चर से। आइए देख ले सेंटेंस में कैसे यूज होता है। The tour is free but all meals are at your own expenses. Tour तो फ्री है, टूर को किसी ने क्या कर दिया, आपके लिए किसी ने पैसे दे दिए, लेकिन खाने के लिए आपको खुद पैसे देने पड़ेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट आपको गेस करना है इस सारे हिंट से कि नेक्स्ट जो इडियम है वो क्या है। ठीक है, जैसे देख पा रहे हैं यहाँ पे क्या लिखा है, a lot of money at stake. तो कौन सा इडियम है एट स्टेक, कौन सा इडियम है एट स्टेक? कोई भी चीज स्टेक में है मतलब दाव पे लगा हुआ है, मतलब क्या खतरे में। जैसे इसको देखो, इसने अपनी जिंदगी को क्या लगाया है, दाव पे लगाया है, खतरे में। ठीक है, एट स्टेक मतलब क्या होता है, इन डेंजर, खतरे में या दाव पर। आइए देख ले कि सेंटेंस में इसका कैसे यूज होगा। Thousands of lives will be at stake if emergency aid does not arrive in the cities. ठीक है, थाउजेंड्स के लाइफ क्या है, दाव पे है या खतरे में है, अगर इमरजेंसी एड जो है वो अगर सिटी में नहीं आता है जल्दी तो। ठीक है, हो सकता है सिटी में कोई दुर्घटना घटी होगी तो सहायता चाहिए, अगर सहायता टाइम पे नहीं आएगा तो हजारों के तादाद में लोगों की जिंदगी जा सकती है खतरे में। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आप देखो ये हैट है और नीचे की तरफ गिर रहा है। ठीक है, हैट से रिलेटेड आप सारे idioms को रिमाइंड करो। ठीक है, जैसे ही आप रिमाइंड करोगे तो आपको पता चलेगा कि एक इडियम है, कौन सा है, at the drop of the hat. ठीक है, at the drop of a hat और या at the drop of a dime, ये भी बोलते हैं। इसका मतलब क्या है, कोई भी चीज तुरंत करना बिना हेजिटेशन का। ठीक है, विदाउट एनी हेजिटेशन इंस्टेंटली, तुरंत करना है, कोई भी हेजिटेशन नहीं करना, संकोच नहीं करना है, जो कार्य है तुरंत करना है। Without having planned beforehand, बिना पहले के कोई तैयारी के। ठीक है, आपको जब रैंडमली अचानक से करना पड़ता है कोई भी चीज तो वो क्या होता है तुरंत। जैसे हैट क्या होगा, अचानक से ही गिरता है। ठीक है, आप प्लान करके नहीं गिराते हो, और गिराते भी तो बहुत तेजी से गिरता है। ठीक है, इंस्टेंटली। आइए देख ले कि सेंटेंस में कैसे यूज करते हैं। When the teacher entered the classroom, all students sat down at the drop of hat. ठीक है, जैसे ही टीचर क्लासरूम में आया, जितने भी बच्चे शोरगुल कर रहे थे, खड़े थे, वो अचानक से तुरंत ही क्या हो गए, बैठ गए अपने अपने सीट पे। ठीक है, आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। हैट देख के आपको याद आ जाएगा कि हैट गिर रहा था, तो at the drop of hat एक क्या है, इडियम है। और हैट कैसे गिरा, बहुत ही इंस्टेंटली गिरा। ठीक है, बिना हेजिटेशन का, बिना प्लान का। ठीक, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके लिए हिंट है ये क्या लिखा है, इलेवेंथ आवर। ठीक है, तो इडियम भी यही है, एट द इलेवेंथ आवर। ठीक है, इलेवेंथ आवर क्या होता है, ग्यारह क्या बजता है, ग्यारह के बाद क्या हो जाता है, बारह, दिन चेंज हो जाता है। तो ये क्या होता है, आखिरी घंटा होता है। ठीक है, बहुत ही लास्ट मोमेंट होता है, इसके बाद दिन बदल जाता है। ठीक है, तो एट इलेवेंथ आवर मतलब क्या होता है, at the very last moment. ठीक है, आखिरी मौके पर।
चलिए देख लेते हैं सेंटेंस में कैसे यूज होता है। मीनिंग क्या है, अंतिम क्षण या लगभग बहुत देर से, या तो बहुत लेट हो जाए या अंतिम क्षण पे हो। He postponed his trip at the eleventh hour, ठीक है, वो क्या है, वेट ब्लैंकेट है, ठीक है, आपको वेट ब्लैंकेट बताया है कि अ वेट ब्लैंकेट मतलब क्या होता है, तो वो क्या है, एक वेट ब्लैंकेट है। उसने क्या किया, आखिरी समय पे ट्रिप को क्या कर दिया, पोस्टपोन कर दिया। कब किया, इलेवेंथ आवर पे। और वो क्या है, एक वेट ब्लैंकेट है। अगर आपको ये इडियम नहीं पता तो आप प्रीवियस क्लास जरूर देखना, क्योंकि मैंने डिस्कस किया है वेट ब्लैंकेट क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट इडियम हार्ट क्या है, ये लंग्स है, तो लंग्स से ही रिलेटेड है, ठीक है। याद करो कि लंग्स से रिलेटेड कौन कौन से idioms होते हैं। तो क्या होता है, at the top of your lungs, ठीक है, आपके लंग्स के क्या है, टॉप पे है, मतलब बहुत ऊपर आ रहा है, मतलब बहुत तेजी से चिल्ला रहे हो, ठीक है, एक्सट्रीमली लाउडली, मतलब पूरे जोर से चिल्लाना। जब आप पूरे जोर से चिल्लाते हो तो आपका जो लंग्स है वो ऊपर की तरफ आ जाता है, क्योंकि सारा हवा आप बाहर की तरफ निकाल देते हो, ठीक है। बहुत जोर लगा के जब आप चिल्लाते हो तो उसके लिए यूज करते हैं at the top of your lungs. ठीक है, सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे देख लो। I have already slept because my infant has been crying at the top of her lungs all night. ठीक है, मैं कल रात लगभग ही सोया हूँ, ठीक है, बहुत कम के मात्र, बहुत कम ही ऐसा है कि मैं बहुत कम देर तक सोया हूँ। क्यों? क्योंकि मेरा जो छोटा बच्चा है वो पूरी रात जोर जोर से चिल्ला रहा है, ठीक है। इस बच्चे को देखना कैसे चिल्ला रहा है, पूरा लंग्स आउट, ठीक है। इसका देखो top of the lungs, lungs के ऊपरी हिस्से से चिल्ला रहा है, मतलब बहुत तेजी से चिल्ला रहा है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आप देखो पिक्चर क्या है, ये दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, ये आउटसाइड है, ये इनसाइड है। ये तो इससे रिलेटेड एक इडियम है, क्या है, एट वेरिएंस विथ, मतलब क्या होता है, इन अपोजिट, एक दूसरे के क्या होना, अपोजिट होना, विपक्ष में होना या अलग होना, ठीक है, एक दूसरे के क्या है, विपक्ष में है या अलग अलग है। चलिए देख लेते हैं सेंटेंस में कैसे यूज होगा। तो we are doing the experiment again because our result are at variance. हम लोग फिर से एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि हमारा जो रिजल्ट है, हमारा जो रिजल्ट आ रहा है, आउटकम्स आ रहा है, वो क्या है, एक दूसरे के अपोजिट में अलग अलग आ रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आप ये देखो, ये इमेज है, इसमें क्या लिखा है, एवरेज। और आप कोई भी चीज एवरेज होता है उसको क्या कर देते हो, अलग कर देते हो, आउट कर देते हो। तो क्या है नेक्स्ट इडियम हमारा, एवरेज आउट, ठीक है। क्या है, एवरेज आउट, मतलब क्या होता है, to produce a result that is even and balanced when looked at over a period of time. मतलब क्या संतुलित है, कोई ऐसा रिजल्ट प्रोड्यूस करना जो क्या एक समान हो और क्या हो, बैलेंस्ड हो, over when looked at over a period of time. जब आप पीरियड ऑफ टाइम के बाद देखोगे तो आपको वो चीज संतुलित देखना चाहिए, ठीक।
देख लो क्या है ये, परफॉर्मेंस एवरेज है, ये लो परफॉर्मेंस, ये हाई परफॉर्मेंस, उसके बीच का जो चीज है वो क्या है, एवरेज। एवरेज आपको पता है, मैथ में भी आपने पढ़ा, ठीक है। Sometimes you win, sometimes you lose, it all average out in the end. कभी आप जीत जाते हो, कभी आप हार जाते हो, लेकिन एक तरह से मिला के देखो तो एवरेज आउट होता है, ठीक है। मतलब क्या है, बैलेंस बना हुआ है, संतुलित होता है। कभी आप जीतते हो कभी हारते हो, तो जिंदगी संतुलन में चलते रहती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट देख पा रहे होंगे कि ये क्या है, लड़की है, ठीक है। इसको English में बोलते हैं बेब, ठीक है। क्या बोलते हैं, बेब। और ये है कहाँ, जंगल में, जंगल को बोलते हैं वुड्स, ठीक है। तो इडियम आपके ध्यान में आ रहा, जहन में आ रहा होगा कि एक इडियम है बेब इन द वुड्स, ठीक है। बेब इन द वुड्स मतलब क्या है, बेब जो है वो जंगल में है, और जंगल में है तो मतलब क्या है, हेल्पलेस होगी, ठीक है। अकेली जंगल में है तो हेल्पलेस होगी, इसको बोलते हैं अबला नारी, अ यंग डिफेंसलेस पर्सन, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, अबला नारी, ठीक है। सेंटेंस में कैसे यूज होगा देख लो। My new manager is a babe in the woods, barely out of high school, ठीक। चलिए आई होप आपको चीजें क्लियर हो जाएगी। आप ध्यान में रखना कि एक लड़की कहाँ है, जंगल में, बेब इन द वुड्स। अगर जंगल में अकेली है तो हेल्पलेस है, अबला नारी है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आप देख पा रहे होंगे फिगर में कि ये लड़की क्या कर रही है, सैडल पे वापस जा रही है, ठीक है। हॉर्स के ऊपर जो ये होता है इसको बोलते हैं सैडल। तो एक इडियम इससे रिलेटेड आपके जहन में आ रहा होगा, बैक इन सैडल। सैडल में वापस जाना मतलब अपनी ड्यूटी को रिज्यूम करना, ठीक है, काम में वापस लौटना। इसका जो काम है वहां वो वापस लौट रही है, ठीक है, रिज्यूम ड्यूटी, काम में फिर से वापस लौटना। आइए सेंटेंस देख लेते हैं बैक इन द सैडल के लिए। I needed to take a break for a bit but now I am back in the saddle. मुझे एक छोटा सा ब्रेक चाहिए था, ठीक है, लेकिन अब मैं वापस से अपने काम को रिज्यूम करूंगा, ठीक है, अपने ड्यूटी को रिज्यूम करूंगा, मतलब काम में मैं वापस आ रहा हूँ ब्रेक के। तो बैक इन द सैडल आपको यहाँ से ध्यान हो जाएगा, आप इस पिक्चर से ध्यान रखना कि सैडल पे वापस जा रहा है, मतलब फिर से घोड़े को लेगा और काम पे वापस जाएगा। बैक है मतलब रिज्यूम करेगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट देख लो, ये थैनोस है, आप सभी को पता होगा। ये क्या चाहता था कि सब लोग इसका सहयोग करें, तो बैक टू मी, तो आपको इससे रिलेटेड एक इडियम याद आ रहा होगा, बैक मी।
ठीक है, बैक मी मतलब क्या होता है? सपोर्ट करना, सहयोग करना, समर्थन करना। क्या होता है? समर्थन करना। ठीक है, इसका हिंदी थोड़ा सा वीक है क्योंकि यहाँ पे इस ऐप में हिंदी ढंग से काम नहीं करता है, तो इसलिए ऐसा लिखा हुआ है। चलिए बात कर ली इसका सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे, तो देख लो, Cleo will back me up. तो क्लियो क्या करेगा? मेरा सपोर्ट करेगा, मेरा समर्थन करेगा। ठीक है, don't stand by, it could be you to back me up. Okay, चलिए आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई। थैनोस को ध्यान में रखना, थैनोस क्या चाहता था कि सभी लोग उसका साथ दें उसके काम में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके लिए ये हिंट है। देखो ये क्या हो रहा है कि ये जो बंदा है पीछे की तरफ हट रहा है, बातों से मुँह कर रहा है, कह रहा है नहीं नहीं मैंने ये नहीं कहा था, और ये पीछे जा रहा है। ठीक है, बैक तो होगा ही, आपको अब इडियम याद आ गया होगा, बैक आउट ऑफ। ठीक है, बैक आउट ऑफ मतलब क्या होता है? विड्रॉ फ्रॉम अ कमिटमेंट। ठीक है, मुकरना, किसी बात से मुकरना। आप जो कमिटमेंट करते हो उससे मुकर जाते हो, तो उसके लिए इडियम है बैक आउट ऑफ। किसी चीज से आप जब बैक आउट करते हो मतलब उस चीज से मुकर जाते हो। देख पा रहे हो इस बंदे को कैसे मुकर रहा है, नहीं नहीं मैंने ये बात नहीं कही थी, तुम गलत सोच रही हो। सेंटेंस में कैसे यूज होगा? He is trying to back out of his bargain. वो क्या चाहता है? अपनी बार्गेन से मुकरना चाहता है। ठीक है, वो कह रहा होगा अरे यार इसने तो इतना बार्गेन कर लिया, अब कह रहा होगा नहीं नहीं इतना बार्गेन आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो बैक आउट, पीछे हो रहे हो, तो अब कोई भी चीज से जब पीछे होते हो तो बातों से मुकरते हो, ठीक है, उस चीज को छोड़ देते हो। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, अब देखो ये इमेज देखो, ये है फ्रंट सीट, ये क्या है बैक सीट, और ये कहाँ से ड्राइव कर रही है? तो बैक सीट से। ठीक है, आप इस इमेज को ध्यान में रखना कि एक लेडी थी वो पीछे से ड्राइव कर रही थी, मतलब ये क्या है? बैक सीट ड्राइवर। क्या आपको इडियम याद होगा, और ये बहुत बार पूछा है ssc ने, बैक सीट ड्राइवर। इसका मतलब क्या होता है? बिना ज्ञान के मामलों में जो दखल देते हैं, ठीक है, interfering in affairs without having knowledge, किसी भी मामले में कूद पड़ते हैं बिना किसी नॉलेज के जो लोग, ठीक है, उनको ही बोलते हैं बैक सीट ड्राइवर। बिना जानकारी के मामलों में हस्तक्षेप करना या मामलों में कूदना या मामलों में दखल देना, उसी को बोलते हैं। चलिए देख, देख लो ये भी क्या है, बैक सीट ड्राइवर। जैसे आपकी बीवी बैच पीछे बैठी होगी या गर्लफ्रेंड बैठी होगी तो आपको बोले कि नहीं आप रॉन्ग लेन में जा रहे हो, आप ऐसे नहीं चला रहे हो, आप वैसे नहीं चला रहे हो, पूरा दुनिया जहान की ज्ञानें आपको मिलती रहेंगी। आइए सेंटेंस देख ले कैसे यूज होता है। Daisy is such a back seat driver, यही है Daisy. She needs to stop interfering, no one ask for her advice. ठीक है, डेजी क्या है? बैक सीट ड्राइवर, बिना बात के मामलों में दखल अंदाजी देती है और बिना मांगे एडवाइस देती है। ठीक है।
आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। आप इस जी I F image को ध्यान में रखना, आपको खुद ब खुद सारी चीजें क्लियर होती चली जाएगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको हिंट मिल रहा होगा यहाँ से, ये स्क्वायर है, वापस से ये कहाँ गया स्क्वायर, ठीक है, तो स्क्वायर में आ गया। तो एक इडियम आपको याद आ रहा होगा स्क्वायर से, बैक टू स्क्वायर, और ये क्या है वन, ठीक है, वापस आ गया बैक टू, ठीक है, बैक टू स्क्वायर वन। वापस से कहाँ जाना, ठीक है, जहाँ से आप शुरू किए थे वहीं पे वापस आ जाते हो, जहाँ के तहां प्रारंभिक बिंदु पे आ जाते हो। उसके लिए क्या यूज करते हैं, back to square one, to return to the starting point. जहाँ से शुरू किया था आप वहीं आ जाते हो, प्रारंभिक बिंदु पर लौटना, ठीक है। सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे देख लो। If this guy reject our offer we will have to go back to square one and start the whole recruitment process again. ठीक है, अगर ये बंदा भी रिजेक्ट कर देता है ऑफर तो हमको फिर से कहाँ जाना होगा, स्टार्टिंग पॉइंट पे जाना होगा, फिर से जितने भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस होती है, ठीक है, उसको फिर से करना पड़ेगा। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। ठीक है, ये क्या है, बोर्ड है, ठीक है, और यहाँ पे इसने क्या किया, कुछ लिखा है या आप बोर्ड पे ड्रॉ कर सकते हो, और ये वापस से कहाँ गई है ड्रॉ करने, कुछ कहाँ पे, तो बोर्ड पे। तो इससे रिलेटेड आपको इडियम जहन में आ रहा होगा, क्योंकि ssc ने इसको बहुत बार पूछा है, बहुत बार रिपीट हुआ। तो इडियम क्या है, back to the drawing board, ठीक है, वापस से आप कहाँ जा रहे हो, ड्राइंग बोर्ड पे जा रहे हो। इसको ssc ने लगभग पा-, पाँच या छह बार पूछा है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट भी है। मतलब क्या होता है, नए सिरे से कोई भी चीज को तैयार करना, ठीक है। Used to indicate that an idea has been unsuccessful and that a new one must be devised, ठीक है। Plan it all over again, दोबारा से शुरू करना। ये इंडिकेट करता है कि आपने कोई आइडिया आपके पास आया था, वो क्या हो गया, अनसक्सेसफुल हो गया, और आपको अब क्या चाहिए, एक और नया आइडिया चाहिए, तो फिर से एक नया आइडिया क्रिएट करो, ठीक है, आप उसको प्लान करो फिर से। तो नए सिरे से कोई भी चीज बनाने के लिए यूज करते हैं बैक टू ड्राइंग बोर्ड। वापस आप ड्राइंग बोर्ड पे चले गए, ठीक है, आपने कुछ बनाया और वो चीज खराब हो गई, तो क्या होता है, आप फिर से ड्राइंग बोर्ड पे जाते हो, उसको फिर से सुधारते हो, ठीक है। सेंटेंस में कैसे यूज होगा, When the town refused to fund our music program, we had to go back to the drawing board. क्या है, जब शहर ने हमारा म्यूजिक प्रोग्राम के लिए जो फंड था उसको देने से मना कर दिया, तो हम लोगों ने क्या किया, फिर से वापस गए और फिर से नए सिरे से चीजों को स्टार्ट किया, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आपको यहाँ से हिंट मिल रहा होगा, ये क्या कर रहा है कि you called for backup, ठीक है, तुमने बैकअप के लिए बुलाया था। तो यहाँ से आपको हिंट मिल रहा होगा कि एक इडियम और फ्रेज है, कौन सा, बैकअप, ठीक है। तो बैकअप मतलब क्या होता है, किसी का आप बैकअप बन रहे हो मतलब क्या है, आप उसको डिफेंड कर रहे हो या फिर सपोर्ट कर रहे हो, ठीक है, डिफेंड और सपोर्ट, सहारा देना। सेंटेंस में कैसे यूज होगा देख लो, the rest of the staff backed him up when he complained about working condition, ठीक है। तो जितने भी स्टाफ थे सभी ने उसको सपोर्ट किया, उसको डिफेंड किया जब उसने कंप्लेन किया मैनेजमेंट से, किसके बारे में, तो वर्किंग कंडीशन के बारे में, ठीक है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, इसलिए मैंने जी I F image दिया है कि ताकि आपको समझना बहुत ही आसान हो, देख के चीजों को आप आसानी से याद कर लेते हो, आपके मेमोरी में फिट हो जाता है। इसलिए मैं पहले हिंट देता हूँ ताकि आप हिंट देखोगे आपका दिमाग भी स्ट्राइक करेगा कि उससे रिलेटेड क्या-क्या idioms बन सकते हैं, ठीक है। तो सारे idioms आपको यहाँ पे याद भी हो जाएंगे और साथ के साथ तैयार भी हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट देख पा रहे हो, अगर आप लोग english सॉन्ग सुनते होगे तो आपको पता होगा कि ये टेलर स्विफ्ट का एक सॉन्ग है जिसका टाइटल क्या है, बैड ब्लड, और ये क्या है, एक इडियमेटिक फ्रेज है, ठीक है। आप बोल सकते हो क्या है, ये इडियम है, कौन सा, बैड ब्लड, ठीक है। अगर कोई बैड ब्लड है, ठीक है, ब्लड कैसा उसका, बैड है, मतलब क्या है, एंग्री फीलिंग, इल फीलिंग, ठीक है, इनिमिटी, आपसी में क्या है, आपसी दुश्मनी है, आपस में दुश्मनी के लिए यूज करते हैं बैड ब्लड, ठीक है, angry feeling, enmity, ill feeling. चलिए बात कर ली इसका सेंटेंस में कैसे यूज होगा, तो देख लो दो दो sentence. There has always been bad blood between these family, there is no bad blood between Asim and Rahila, ठीक है, ये असीम है और ये रहीला है, तो असीम और रहीला के बीच में कोई भी इल फीलिंग नहीं है, ठीक है, आपसी कोई दुश्मनी नहीं है, रंजिशें नहीं है। I hope आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो बैड ब्लड कौन होता है, अनफ्रेंडली टाइप का, हॉस्टाइल रिलेशन होना, इनिमिटी वाली फीलिंग होना, ठीक है। तो आप याद रखना टेलर स्विफ्ट का एक सॉन्ग है, ठीक है, उसका टाइटल है बैड ब्लड, आपने देखा होगा तो आपको याद होगा कि वो बैड ब्लड क्या है, एक इडियम, वो क्या डिफाइन करता है, तो एंग्री फीलिंग, इनिमिटी के बारे में डिफाइन करता है। तो अब आपको सॉन्ग समझ में आएगा कि बैड ब्लड उसका नाम क्यों है और वीडियोस ऐसे क्यों दिखाई गई। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको दिख रहा होगा कि अगर आपने ब्रेकिंग बैड देखा होगा तो ये क्या है, बैड है, और ये क्या है, है, ठीक है। बैड और हैट से आपको कोई चीज रिलेट हो रहा है इडियम, और हो रहा है तो आप अच्छे से तैयारी कर रहे हो। कौन सा इडियम होता है, बैड है, ठीक है। आपने पढ़ा होगा एक इडियम कौन सा, बैड हैट्स, मतलब क्या होता है, पीपल ऑफ बैड कैरेक्टर, कैरेक्टर बैड होगा या उसका रेपुटेशन क्या होगा, बैड होगा, बुरे चरित्र वाला व्यक्ति या बुरे चरित्र के लोग, ठीक है। ब्रेकिंग बैड में इसका चरित्र क्या हो जाता है, बुरा हो जाता है, रेपुटेशन ने क्या कर लेता है, बुरा कर लेता है, कैरेक्टर क्या बना लेता है, बुरा बना लेता है, ठीक है। चलिए सेंटेंस देख लेते हैं। Don't lend him any money, उसको कोई पैसे उधार मत देना। He is a bad hat and will never repay. क्या है वो बैड रेपुटेशन वाला बंदा है, वो कभी तुम्हारा लोन चुकता नहीं करेगा, तो उसको पैसे उधार मत देना। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। एक बैड पर्सन है, उसने हैट पहना है, ठीक है, बैड और हैट। हैट कैसा है, बुरा है, बुरा है मतलब उसका कैरेक्टर अच्छा नहीं है। हैट पहले लोगों को डिफाइन करता था कि जैसा है आपका हैट है तो लोग ऐसे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट देख लो आप, ये क्या कर रहा है बंदा, सारा लगेज लेके, अपना बैग लगेज लेके जा रहा है, ठीक है। आप स्ट्राइक कर रहा है क्या कोई इडियम, बैग बैगेज, ठीक है। तो कौन सा इडियम है, bag and baggage. Bag and baggage मतलब क्या होता है, विथ वंस ऑल बिलोंगिंग्स, बोरिया बिस्तर, विथ ऑल वंस बिलोंगिंग, बोरिया बिस्तर या सारा सामान ले जाना। देख पा रहे हो ये अपना बोरिया बिस्तर बाँध के कहीं पे जा रहा है, तो बैग एंड बैगेज, बैग भी ले जा रहे हो, बैगेज भी ले जा रहे हो, बोरिया भी बिस्तर, ठीक है। तो अपना सारा सामान ले जा रहे हो, कोई भी चीज छोड़ नहीं रहे हो। ब्रेकअप हो जाए भागो फिर वहाँ से बोरिया बिस्तर लेके। तो देख लो सेंटेंस में कैसे यूज होगा। Her tenant left bag and baggage without paying the rent, ठीक है। उसका जो किराएदार था वो भाग गया, ठीक है, अपना बोरिया बिस्तर लेके भाग गया बिना किराया दिए हुए। They came with bag and baggage. तो ऐसे आप सेंटेंस में इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। ये इजी है और ssc ने इसको बहुत बार पूछा है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट देख पा रहे होंगे ये बॉल है और क्या लिखा है, इन योर कोर्ट। तो आपको ध्यान आ रहा है कि बॉल और कोर्ट से रिलेटेड एक इडियम होता है, ठीक है। कौन सा इडियम है, ball in your court. Ball कहाँ है, आपके कोर्ट में है, मतलब आप जिम्मेदार व्यक्ति हैं, आपको डिसीजन लेना है। It is up to you to make the next decision और स्टेप। ये आपके ऊपर है, बॉल आपके पास है तो ये आपके ऊपर है कि नेक्स्ट डिसीजन आपका क्या होगा या नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। To be responsible for further action, जो भी फर्दर एक्शन होगा उसके लिए आप जिम्मेदार होगे, ठीक है। तो बॉल इन योर कोर्ट, आपके कोर्ट में बॉल है तो आप ही जिम्मेदार है, ठीक है। जिसके कोर्ट में बॉल होता है वही जिम्मेदार होता है। और इसको भी ssc ने बहुत बार पूछा, 4 से 5 बार तो इसको भी पूछ रखा है। तो ये भी इडियम जो क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आइए देख ले सेंटेंस में कैसे यूज होगा। I have told him he can have his job back if he apologizes. मैंने उसको कह रखा है कि उसका जॉब उसको मिल जाएगा, ठीक है, अगर वो मुझसे माफी मांग लेता है। The ball is in his court now, तो वो जिम्मेदार है, ठीक है, उसको डिसीजन लेना है कि मुझसे माफी मांगे और फिर से जॉब पे वापस आए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट देख पा रहे ये बनाना है, इसका कोई जूस बोलो या ऑयल निकाल रहा है, ठीक है। तो ध्यान आ रहा होगा कि बनाना ऑयल से रिलेटेड एक इडियम है, ठीक है। क्या है बनाना ऑयल, ठीक है। तो बनाना का कभी ऑयल निकल सकता है क्या? नहीं ना, बनाना का ऑयल हो ही नहीं सकता। तो क्या है, एक नॉनसेंस टॉक, आप बोल सकते हो रिडिकुलस टॉक है, कैसा निरर्थक बात है, ठीक है। निरर्थक वचन बोल सकते हो या निरर्थक बात हो सक, बोल सकते हो, बेतुका बात बोल रहा है कि क्या है बनाना का ऑयल निकालना, बनाना का सेक बन सकता है, जूस बन सकता है, ठीक है। तो सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे, ओह स्टॉप टॉकिंग बनाना ऑयल, बंद करो ये बकवास बातें, रिडिकुलस नॉनसेंस टॉक। चलिए देख पा रहे होंगे तो आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ से इडियम ढूंढना है, ठीक है, इसी में है इडियम, आपको हिंट ढूंढना है, ठीक है। Need more bang for your buck, ठीक है। तो आपको बक बैंग इससे रिलेटेड आपको एक इडियम याद आ रहा होगा, कौन सा इडियम है, बैंग फॉर द बक, ठीक है। बैंग फॉर द बक मतलब क्या होता है, पैसों का महत्व ज्यादा होना, ठीक है। क्या होता है, मोर वैल्यू फॉर मनी, पैसों का महत्व क्या बहुत ज्यादा, मोर वैल्यू है किसको, मनी का, धन की पूरी कीमत या उचित मूल्य जब आपको मिलता है, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं क्या, बैंग फॉर बक, ठीक है, उचित मूल्य। सेंटेंस में कैसे यूज होगा, even though Mariko's trip to London was expensive, she felt that she got some bang for the buck. हालाँकि मारिको का जो ट्रिप था लंदन के लिए वो बहुत खर्चीला था, बहुत एक्सपेंसिव था, फिर भी उसको फील हो रहा है कि नहीं यार उचित मूल्य था, क्योंकि लंदन ऐसा शहर ही है तो वहां पे इतना खर्चा उचित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट देख पा रहे होंगे क्या करा, ये भौंक रहा है और भौंकता बहुत खतरनाक है ये कुत्ता, ठीक है। तो आपको याद आ रहा होगा एक इडियम, इससे रिलेटेड कौन सा इडियम है, bark is worse than his bite, ठीक है। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं कि गरजने वाले बादल बरसते नहीं, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। ये तो बहुत बार सुना होगा आपने, ठीक है, बचपन से सुनते आ रहे हो। Threat is worse than the action taken, धमकी क्या है, बहुत ही खतरनाक है इसका एक्शन से, गरजने वाले बादल बरसते नहीं, ठीक है। सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे, ठीक है, don't worry he won't do anything, his bark is worse than his bite, ठीक है। चिंता मत करो, मेरा कुत्ता सिर्फ भौंकता है, भौंकता बहुत खतरनाक है पर काटता वाटता कुछ नहीं है, ठीक है। तो इसका बार्क जो है वही बहुत खराब है, ठीक है, काटता नहीं है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
ये आपके लिए बहुत ही इजी है, इजी पीजी है इडियम। ये कुत्ता क्या कर रहा है, रॉन्ग ट्री पे बार्क कर रहा है, ठीक है। बिल्ली तो यहाँ है, लेकिन ये कहाँ भौंक रहा है, गलत पेड़ पे, barking up the wrong tree, ठीक है। इसी से रिलेटेड क्या है, इडियम है, यही इडियम है, barking up the wrong tree. तो आप क्या कर रहे हो, गलत पेड़ पे भौंक रहे हो। ये भी बहुत क्या है इंपॉर्टेंट इडियम, ssc ने इसको 6 से 7 बार पूछ रखा है ऑलरेडी, 6 से 7 बार ऑलरेडी आ चुका है। Trying to do something in a way that will not work, ऐसा कार्य कर रहे हो जिसका कोई फल नहीं होगा, ठीक है। आप क्या कर रहे हो, निरर्थक प्रयास कर रहे हो, ऐसा प्रयास जिसका कोई अर्थ नहीं है, ठीक है, बिना काम का काम आप कर रहे हो। सेंटेंस देख लो, if he expects to borrow money from me he is barking up the wrong tree. और वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि वो मेरे से पैसा उधार ले लेगा, ठीक है, तो वो गलत पेड़ पे भौंक रहा है, मतलब क्या है, वो निरर्थक प्रयास कर रहा है, ऐसा ट्राई कर रहा है जो कि सक्सेसफुल नहीं होगा, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, क्योंकि मैंने ये पिक्चर डाला है तो आपके लिए बहुत ही आसान हो गया होगा समझना। नेक्स्ट है, देख पा रहे हो आप इमेज में, इमेज में ही लिखा है आपको idiom, batten down the hatches, ठीक है। क्या है, बैटन डाउन द हैचेज, मतलब क्या होता है बैटन डाउन द हैचेज, मतलब कठिन परिस्थिति के लिए तैयार रहना, प्रिपेयर फॉर डिफिकल्ट सिचुएशन, कठिन परिस्थिति के लिए तैयार होने के लिए आप बोल सकते हो बैटन डाउन द हैचेज, ठीक है। सेंटेंस देख लो क्या ऐसे यूज होगा, we would better batten down the hatches the weather channel says a storm is on the way, ठीक है। हमको कठिन परिस्थिति के लिए तैयार रहना पड़ेगा क्योंकि न्यूज चैनल ने बताया है कि आंधी तूफान आ सकता है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। ये किस मूवी का है, पायरेट्स ऑफ कैरिबियन का, ठीक है। तो ये जब आंधी तूफान आता है तो इसलिए यहाँ पे यूज किया है बैटन डाउन द हैचेज, कि कठिन परिस्थिति के लिए आप तैयार रहो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपके लिए होमवर्क है, क्या है, skilled in a particular area. इसके लिए आपको इडियम बताना है, प्रॉपर इडियम, और हिंट भी है आपके पास, ठीक है। ये क्या कर रही है, डैब कर रही है, ठीक है। आपने देखा होगा डैब, तो आपको कमेंट बॉक्स में सही सही आंसर करना है और आपको अपने सजेशंस भी डालने हैं कमेंट बॉक्स में कि आपको और क्या इंप्रूवमेंट चाहिए और कौन से टॉपिक पे आपको क्लासेस चाहिए, मैं उस पर कंटेंट बनाऊंगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें, ठीक है। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।